नमस्कार दोस्तों, मैं DEVESH SHUKLA आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। मेरे प्यारे दोस्त, आज जो हमारी चर्चा का विषय होने वाला है वो हिंदी के ऊपर हम चर्चा करने वाले हैं, ठीक है। बात करें, हम बात करेंगे Hindi sahitya ka itihas के बारे में, क्योंकि आप लोगों का पेपर जो है तेरह तारीख को है और कुछ स्टूडेंट्स थे जिन्होंने मैसेज भी किया था सर कि तैयारी बिल्कुल अच्छे से नहीं हो पाई है, तो हम लोग एक मोटी मोटा जानकारी लेने का प्रयास करेंगे। लगभग हो सकता है यहाँ पर सौ से डेढ़ सौ के बीच में, कितने, सौ से डेढ़ सौ के बीच में प्रश्न यहाँ पे आपको करवाए जाएंगे और इससे आपको एक मोटी मोटा जानकारी हो जाएगी कि आपको क्या करना है, वहाँ पे कैसे करना है, ठीक है। तो वीडियो को आपको शुरू से लेकर के अंत तक देखना है और हमारे साथ बने रहना है। वीडियो अगर एक बार में समझ में आए तो आप दोबारा देख सकते हैं और आराम से पेपर दीजिए। हमारे तरफ से बेस्ट ऑफ लक आप लोगों को, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। पहला प्रश्न आपसे यहाँ पे पूछा जा रहा है मेरे प्यारे दोस्त, क्या पूछ रहा है कि रामचंद्र शुक्ल ने आदिकाल को क्या संज्ञा दी, ठीक है। ये यहाँ पे आपका पहला प्रश्न है। तो यहाँ पे आप इसका जवाब देंगे कि रामचंद्र शुक्ल ने आदिकाल को वीर गाथा काल की संज्ञा दी, ठीक है। ये आपका पहला क्वेश्चन हुआ। दूसरा क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है आदिकाल की रचनाएं कितने वर्गों में विभाजित की जा सकती हैं, तो आप यहाँ पे लिखेंगे तीन कालों में विभाजित की जा सकती हैं। पहला अपभ्रंश रचनाएं, दूसरा वीर गाथाएं और तीसरी आपकी फुटकर काव्य, ठीक है। ये आपको तीन भागों में आप इसको विभाजित कर सकते हैं। चलिए तीसरा नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि नाथ पंथ के प्रवर्तक का नाम बताइए, तो आप यहाँ पे लिखेंगे कि नाथ पंथ के प्रवर्तक मच्छिंद्र नाथ, जिसे हम मतेंद्र नाथ भी के नाम से भी जानते हैं, और गोरखनाथ जी को माना जाता है, ठीक है। ये आपको यहाँ पे ध्यान में रखना है। ये सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, लगातार आपके एग्जाम में पूछे भी जा रहे थे, तो आपको ये सारी चीज़ें ध्यान में रखने वाली हैं। यहाँ पे जितने भी चीज़ें आपको बताई जाएंगी पूरी फैक्ट बताई जाएंगी इस वीडियो के अंतर्गत, ठीक है। तो उनको आपको याद कर लेना रहेगा। अगर आपको मान लीजिए नहीं याद हो रहा है तो दो से तीन बार चार बार वीडियो आपको दे, आपको देखना होगा, और चार बार आप जहाँ पे एक बार दो ही बार आप देख लेंगे तो आपको लगभग चीज़ें याद हो जाएंगी, ठीक है। चलिए चौथा नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि डॉक्टर राजकुमार वर्मा द्वारा काल विभाजन कीजिए। तो यहाँ उन्होंने, जो राजकुमार वर्मा जी थे उन्होंने काल विभाजन कुछ इस प्रकार से किया था। पहला उन्होंने बताया था संधि काल सात सौ पचास से लेके एक हज़ार विक्रम तक, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे चरण, अ, चारण काल, इसको इन्होंने एक हज़ार से तेरह सौ पचहत्तर विक्रम तक माना है, ठीक है। उसके बाद ते-, तीसरे नंबर पे जो उन्होंने विभाजित किया उसे माना भक्ति काल, इसको तेरह सौ पचहत्तर से लेकर के सत्रह सौ तक, रीति काल को सत्रह सौ से लेकर के उन्नीस तक, और आधुनिक काल को उन्नीस सौ से लेकर के अब तक माना है, ठीक है। किसने माना है? डॉक्टर राजकुमार वर्मा जी ने। ये आपको यहाँ पे ध्यान में रखना है। चलिए पांचवा नंबर क्वेश्चन आपसे यहाँ पे पूछ रहा है कि आदिकाल के अन्य नाम बताइए। तो यहाँ पे आप लिखेंगे आदिकाल को वीर गाथा काल के नाम से भी जाना गया है, चारण काल के नाम से भी जाना गया है, रासो काल के नाम से भी जाना गया है, ठीक है। उसके बाद सिद्ध सामंत काल के नाम से भी जाना गया है, उदय काल के नाम से भी जाना गया है, जागरण काल के नाम से भी जाना गया है, आरंभिक काल के नाम से और संधि काल के नाम से भी जाना गया है, ठीक है। चलिए छठा नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है प्रसिद्ध सिद्ध कितने हैं, आपको यहाँ पे बताने हैं। तो यहाँ पे आप लिखेंगे प्रसिद्ध सिद्ध चौरासी हैं, कितने, एट्टी फोर, ठीक है। इंग्लिश में कहेंगे तो एट्टी फोर हैं, ये आपको यहाँ पे ध्यान में रखना है। चलिए सातवां नंबर क्वेश्चन आपसे यहाँ पे पूछ रहा है कि भक्ति काल, क्या मेरे प्यारे दोस्त, भक्ति काल नामकरण की सार्थकता पर प्रकाश डालिए। तो यहाँ पे आप लिखेंगे इस काल में भक्त की मंदाकिनी, क्या भक्त की मंदाकिनी विशेष रूप से प्रवाहित हुई है। कबीर, सूर, जायसी तथा तुलसी ने भक्तिमय, क्या मेरे प्यारे दोस्त, कौन कौन? कबीर, सूर, जायसी और तुलसी ने भक्तिमय काव्य की रचना की है। इन्होंने जितनी भी रचनाएं की हैं उसमें भक्ति जो है खूब खूब सारी आपको भक्ति, मतलब पूरी रचनाएं इनकी भक्तिमय हैं एक तरीके से आप मान सकते हैं। अतः इस काल को भक्ति काल कहा गया है, ठीक है। चलिए सातवां के बाद आठवां नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है मेरे प्यारे दोस्त, क्या पूछ रहा है कि भक्ति काल की तीन प्रमुख कवियों के नाम बताइए। क्या भक्ति काल के तीन प्रमुख कवियों के नाम बताने, तो यहाँ पे आप तीनों के नाम कैसे बताएंगे? पहले आपको बताना होगा कबीरदास, दूसरा जायसी और तीसरा सूरदास। चौथा पूछते तो आप तुलसीदास भी बता देते, कोई दिक्कत नहीं थी, अभी आपने ऊपर ही पढ़ा था, ठीक है। चलिए नौवां नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि भक्ति काल में भक्ति भावना में कौन से रूप हैं, तो यहाँ पे आप लिखेंगे भक्ति काल में भक्ति भावना साकार, ठीक है, भक्ति भावना तथा निर्गुण भक्ति भावना। कौन सा? पहला तो आपका आ जाता है भक्ति भावना साकार भक्ति भावना, ठीक है, कौन कौन सी? भक्ति काल में जो भक्ति भावना आपकी पहली आ जाती है साकार भक्ति भावना, और दूसरा आपका आ जाता है निर्गुण भक्ति भावना के रूप में अभिव्यक्त किया गया। मतलब एक में तो उनका आकार माना गया है और एक को निर्गुण मान लिया गया है, ठीक है। इस प्रकार से आप इनको दो भागों में बांट सकते हैं। दसवां नंबर प्रश्न आपसे पूछ रहा है कि भक्ति काल की प्रमुख काव्य शाखाएं कौन सी हैं, आपको यहाँ पे बताना है। तो यहाँ पे आप लिखेंगे भक्ति काल की प्रमुख शाखाएं काव्य शाखाएं हैं। पहला कौन सा है? संत काव्य शाखा, दूसरा आपका सूफी काव्य, तीसरा आपका राम काव्य शाखा और चौथा आपका कृष्ण काव्य शाखा, ठीक है। ये आपको यहाँ पे चार शाखाएं बतानी रहेंगी। चलिए ग्यारह नंबर क्वेश्चन आपसे यहाँ पे पूछ रहा है कि भक्ति काल के चार प्रमुख कवियों के नाम बताइए। तो यहाँ पे आप लिखेंगे कौन कौन से, वही चीज़ फिर से पूछ लिया गया, भक्ति जायसी सूर तुलसी, ये तो सभी को पता है। बारह नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है निर्गुण भक्ति की दो शाखाओं के नाम बताइए। तो आप यहाँ पे बताएंगे निर्गुण भक्ति को, निर्गुण भक्ति की ज्ञान ज्ञान मार्गी तथा प्रेम मार्गी दो शाखाएं कौन कौन सी हैं, तो आपको यहाँ पे ध्यान में रखना है। निर्गुण भक्ति की दो शाखाएं हैं, पहली तो आपकी ज्ञान मार्गी है और दूसरा आपकी प्रेम मार्गी है, ठीक है। तेरह नंबर प्रश्न आपसे पूछ रहा है सगुण भक्ति की कितनी शाखाएं हैं, तो यहाँ पे आप लिखेंगे सगुण भक्ति की दो राम भक्ति शाखा तथा कृष्ण भक्ति शाखाएं। कौन कौन सी है? सगुण की दो है, पहले तो आपकी राम भक्ति शाखा है और दूसरा आपका कृष्ण भक्ति शाखा है, ठीक है। चलिए चौदह नंबर प्रश्न यहीं पे आपसे पूछ रहा है कि निर्गुण भक्ति के दो प्रमुख कवियों के नाम लिखिए। तो यहाँ पे आप लिखेंगे कबीरदास और जायसी निर्गुण भक्ति के प्रमुख कवि हैं, ठीक है। कबीर और जायसी जो हैं ये निर्गुण भक्ति कवि के सॉरी निर्गुण भक्ति के प्रमुख कवि हैं, ठीक है। ये आपको यहाँ पे लिखना रहेगा। पंद्रह नंबर क्वेश्चन आपसे यहीं पे पूछ रहा है कि कृष्ण भक्ति शाखा के दो प्रमुख कवियों के नाम बताइए। तो पहला तो नाम पहले ही आ जाता है सूरदास और दूसरा आपका नंददास, ये दोनों ही कृष्ण भक्ति शाखा के प्रमुख कवि हैं, ठीक है। चलिए सोलह नंबर क्वेश्चन आपसे यहाँ पे पूछ रहा है, कृष्ण भक्ति काव्य शाखा की चार प्रमुख प्रवृत्तियों का उल्लेख कीजिए। तो पहली प्रवृत्ति आपको बताना होगा, इष्ट देव इसमें जो है कृष्ण माने गए हैं। दूसरा, श्रृंगार एवं संयोग एवं श्रृंगार के संयोग एवं वियोग का मार्मिक वर्णन, मतलब कह रहे हैं श्रृंगार रस का दो भाग होता है, एक तो संयोग श्रृंगार और दूसरा वियोग श्रृंगार, तो दोनों का जो है अच्छा खासा वर्णन किया गया है। तीसरा बताया गया है दाम्पत्य एवं सखा भाव की भक्ति है, मतलब बता रहे हैं यहाँ पे कौन कौन सी है। दाम्पत्य, दाम्पत्य का मतलब हुआ पति पत्नी के बीच में जो प्रेम होता है, ठीक है। दाम्पत्य का मतलब ये होता है पति पत्नी केवल, लेकिन यहाँ पे हम बता रहे हैं तो पति और पत्नी के बीच में जो प्रेम होता है, भक्ति होती है, उसके बारे में, और सखा भाव, ठीक है, सखा मित्र आप जान ही रहे हैं, फ्रेंडशिप वगैरह, ठीक है। चौथा नंबर यहाँ पे बताते हैं कि कृष्ण के बाल जीवन की सजीव झांकी, ठीक है। यहाँ पे मतलब जो है इस प्रकार से कविताओं के माध्यम से बताया गया है कि लगता है जैसे सही में वाकई में यहाँ पे हमारे सामने वो सारी घटनाएँ हो रही हों जो भगवान श्री कृष्ण के समय पे हुआ करती थी, ठीक है। चलिए सत्रह नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि राम भक्ति काव्य शाखा की दो विशेषताएँ बताइए। तो आप यहाँ पे लिखेंगे राम भक्ति शाखा की दो विशेषताएं, पहला है लोक मंगल की कामना और दूसरा आपका है महान आदर्शों की कल्पना, ठीक है। तो यहाँ पे दो जो है विशेषताएं यही है, पहला लोक मंगल माना गया है, कामना करते हैं, और दूसरा महान आदर्श की कल्पना भी करते हैं, ठीक है। चलिए अट्ठारह नंबर क्वेश्चन यहीं पे आपसे पूछ रहा है कि हिंदी साहित्य का प्रथम इतिहास किसने लिखा, तो आप यहाँ पे लिखेंगे हिंदी साहित्य के प्रथम इतिहास के लेखक कौन से हैं आपके, गार्सा द तासी। कौन? गार्सा द तासी। यह सन अठारह सौ उनतालीस और 1845 में दो भागों में प्रकाशित हुआ था, ठीक है। कितने दो भागों में, पहला तो अठारह सौ उनतालीस में हो गया था और दूसरा 1845 लगभग छह साल के बाद में, ठीक है। चलिए उन्नीस नंबर क्वेश्चन आप आपसे यहाँ पे पूछ रहा है कि हिंदी साहित्य के प्रथम इतिहास के लेखक किस किस देश के थे, तो आप यहाँ पे लिखेंगे हिंदी साहित्य के प्रथम इतिहास लेखक फ्रांस के थे। कहाँ के थे मेरे प्यारे दोस्त? फ्रांस के थे। बीसवां नंबर क्वेश्चन आपसे यहाँ पे पूछ रहा है कि जॉर्ज गार्सियन, कौन मेरे प्यारे दोस्त? जॉर्ज गार्सियन द्वारा रचित इतिहास का नाम बताइए। तो आप यहाँ पे लिखेंगे मेरे प्यारे दोस्त जॉर्ज गार्सियन द्वारा लिखित हिंदी साहित्य का, सॉरी हिंदी इतिहास का नाम मॉडर्न वर्निक्युलर, क्या मेरे प्यारे दोस्त, vernacular literature of northern Hindustan, ये जो है नाम था। ये आपको यहाँ पे ध्यान में रखना है। नाम थोड़ा डिफिकल्ट चूंकि हिंदी में लिखा गया है, अंग्रेजी के वर्ड जब हिंदी में लिखे जाते हैं तो अक्सर जो है दिक्कतें आती हैं, हो सकता है पढ़ने में आ जाए, हो सकता है लिखने में आ जाए, तो इनको 10 से 5 बार आप एक बार प्रयास कर लीजिएगा कहीं पेज पे लिख के, जिससे आपको लिखने में दिक्कत ना हो, ठीक है, या तो इंग्लिश में ही या हिंदी में ही। हिंदी में लिखेंगे चूंकि हिंदी का पेपर है तो ज़्यादा बेटर रहेगा, ठीक है, अच्छा भी लगेगा। और इसको ब्लैक पेन से, बाकी जैसे ये सारी चीज़ें हैं इनको आप ब्लू पेन से लिख लीजिएगा, और जो इतना सारा चीज़ है, ये जो नाम है, ठीक है, इतिहास का, वो आप जो है ब्लैक पेन से लिखेंगे, जिससे वो थोड़ा हाईलाइट दिखाई पड़े। चलिए इक्कीस नंबर प्रश्न पूछ रहा है, मिश्र बंधुओं द्वारा रचित हिंदी साहित्य हिंदी इतिहास का नाम बताइए। तो आप यहाँ पे लिखेंगे मिश्र बंधुओं द्वारा रचित पुस्तक का नाम है मिश्र बंधु विनोद। क्या? मिश्र बंधु विनोद, ये इनके इतिहास का नाम है। चलिए बाईस नंबर क्वेश्चन यहाँ पे आपसे पूछ रहा है, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी द्वारा रचित हिंदी साहित्य के इतिहास का नाम लिखिए। तो आप यहाँ पे लिखेंगे मेरे प्यारे दोस्त, उन्होंने तीन ग्रंथ लिखे हैं। पहला लिखा है हिंदी साहित्य की भूमिका, दूसरा लिखा है हिंदी साहित्य का आदिकाल, और तीसरा उन्होंने लिखा है हिंदी साहित्य। चलिए तेईस नंबर प्रश्न यहाँ पे आपसे पूछ रहा है, रीतकालीन कवियों में से किस धारा का अनुगम अनुगमन किया, मतलब कह रहे हैं कि रीतकालीन कवियों ने किस धारा का अनुगमन किया है, आपको यहाँ पे बताना है। तो यहाँ पे आप लिखेंगे मेरे प्यारे दोस्त, क्या लिखेंगे कि केशव तथा बिहारी ने रीतबद्ध काव्यधारा तथा बोध एवं घनानंद ने रीति मुक्त काव्यधारा का अनुगमन किया है। ठीक है, मतलब एक ही नहीं हुआ है, दो दो हुआ है। पहले तो एक रीतबद्ध रीति से बंधा हुआ और दूसरा रीत मुक्त जिसमें रीत को रीत से मुक्त कर दिया गया। ठीक है, तो इस प्रकार से आपको यहाँ पे ध्यान में रखना होगा। चलिए चौबीस नंबर जो है, रीतिकालीन कवियों का प्रमुख ध्येय क्या था, आपको यहाँ पे बताना है। तो यहाँ पे आप लिखेंगे रीतकालीन कवियों का प्रमुख ध्येय अपने आश्रयदाताओं को रिझाना, क्या अपने आश्रयदाताओं को रिझाना एवं विद्वता का प्रदर्शन करना था। ठीक है, तो इस प्रकार से आप यहाँ पे बताएंगे। पच्चीस नंबर क्वेश्चन यहाँ पे आपसे पूछा गया है कि भक्तिकाल की तीन प्रमुख विशेषताओं का उल्लेख कीजिए। तो पहली विशेषता थी भक्ति का प्राधान्य, दूसरा था आदर्श एवं सुधारवादी मनोवृत्ति, और तीसरा था गुरु की महत्ता। ठीक है, ये यहाँ पे तीन चीजें बताई गई हैं विशेषताएं। छब्बीस नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है, कृष्णाश्रयी शाखा के दो प्रमुख कवियों का नाम तथा उनकी एक एक कृति का उल्लेख कीजिए। तो आप यहाँ पे लिखेंगे कृष्णाश्रयी शाखा के प्रमुख कवि तथा उनकी रचनाओं का नाम निम्नवत है। पहला सूरदास, ठीक है, जिन्होंने सूरसागर लिखा है, दूसरा नंददास जिन्होंने भंवर गीत लिखी है। ठीक है, तो ये आप यहाँ पे लिख पाएंगे। चलिए सत्ताईस नंबर क्वेश्चन यहाँ पे आपसे पूछ रहा है, राम काव्य धारा की क्या मेरे प्यारे दोस्त, राम काव्यधारा की रचना किन भाषाओं में हुई है? तो आप यहाँ पे लिखेंगे सीधी सी बात है, अवधी एवं ब्रज में हुई है। ये आपको यहाँ पे ध्यान में रखना होगा। चलिए 28 नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है, कृष्ण भक्ति शाखा के प्रमुख कवियों के नाम लिखिए। तो पहले आपके यहाँ पे सूरदास, दूसरे रसखान, तीसरे मीरा, चौथे आपके परमानंद दास, ठीक है, पांचवें आपके नरोत्तम दास, और छठ और आपके छठे जो आ जाते हैं वो आपके आ जाते हैं छीत स्वामी। कौन? छीत स्वामी जी आ जाते हैं। उनतीस नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है, अष्टछाप के दो कवियों के नाम लिखिए। तो यहाँ पे आप लिखेंगे अष्टछाप के दो कवियों, दो प्रमुख कवि सूरदास और नंददास जी हैं। ठीक है, ये आपको यहाँ पे लिखना रहेगा। तीस नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है, ज्ञान मार्गी शाखा की तीन विशेषताओं का उल्लेख कीजिए। तो आप यहाँ पे लिखेंगे पहली विशेषता है ईश्वर का निराकार रूप की उपासना में उपासना, मतलब उन्होंने ईश्वर का कोई रूप नहीं माना है, कोई आकार नहीं माना है, ठीक है। वो मानते हैं वो निराकार है, उसका कोई आकार नहीं है। दूसरा उन्होंने बताया है गुरु को भगवान के समकक्ष ठहराना, मतलब गुरु को भगवान के बराबर का वो दर्जा देते हैं। और तीसरा आडंबरों का विरोध भी करते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो ये आपको यहाँ पे तीन विशेषताएं लिखनी रहेंगी। इकतीस नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि भक्ति काल में प्रेम मार्गी, जिसे हम सूफी के नाम से भी जानते हैं, काव्यधारा की तीन विशेषताएं बतानी है। तो पहली विशेषता आपकी है लौकिक प्रेम कथाओं के माध्यम से लौकिक का चित्रण, ठीक है। लौकिक प्रेम कथाएं मतलब लौकिक पारलौकिक दो चीज़ें होती हैं। लौकिक का मतलब जो आप भौतिक जगत में जिसमें आप रह रहे हैं, ठीक है, यहाँ पे जिस पृथ्वी की बात की जाए, जैसे यहाँ पे ले लें तो इसको हम लौकिक कह देंगे, और पारलौकिक उसको कहते हैं जिसके बारे में हम केवल कल्पना कर सकते हैं, इमेजिन कर सकते हैं, एज्यूम कर सकते हैं, उसको सिद्ध नहीं कर सकते हैं। जैसे मानते हैं कि स्वर्ग है, स्वर्ग है लेकिन इसका कोई प्रमाण नहीं है, बस हम केवल लोग हम लोग एज्यूम करते हैं, अपने दिमाग में इमेजिन करते हैं स्वर्ग होगा, वहाँ पे ऐसा होगा, तो वो पारलौकिक की बात हो जाती है। तो यही कहते हैं कि लौकिक प्रेम कथाओं के माध्यम से हम क्या करते हैं, लौकिक का चित्रण करते हैं। सब कवि सूफी संत हैं, कितने, जितने भी कवि हैं सभी सूफी संत हैं, और भाषा जो है वो अवधी है इनकी। कौन सी है? भाषा अवधी है। तो ये प्रेम मार्गी शाखा की तीन विशेषताएं हैं, ये आपको यहाँ पे ध्यान में रखना है। बत्तीस नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि प्रेम मार्गी शाखा की प्रमुख रचनाओं का नामोल्लेख कीजिए, ठीक है, यहाँ पे आपको बताना है। तो पहला आपका पद्मावत आ जाता है, दूसरा चित्रावती आ जाता है और तीसरा मृगावती आ जाता है। ये आपको तीन रचनाएं यहाँ पे लिख देनी रहेंगी। तैंतीस नंबर प्रश्न आपसे पूछ रहा है ज्ञानाश्रयी शाखा के प्रमुख कवियों का नाम लिखिए। तो यहाँ पे आप पहले कबीरदास, दूसरे आपके रैदास, तीसरे आपके मलूक दास, चौथे आपके नानक देव और पांचवें आपके दादू दयाल जी हैं, ठीक है। ये आपको यहाँ पे पांच कवियों के नाम लिखने रहेंगे। चलिए चौंतीस नंबर प्रश्न आपसे पूछ रहा है हिंदी साहित्य में रीति परंपरा का प्रचलन किस कवि ने किया? तो आप यहाँ पे लिखेंगे आचार्य केशवदास ने हिंदी साहित्य में रीत परंपरा का प्रचलन किया था, ठीक है। पैंतीस नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है रीत काल के पांच प्रमुख कवियों का नामोल्लेख कीजिए। तो आप यहाँ पे लिखेंगे रीत काल के प्रमुख पांच कवि, पहले आपके केशवदास, दूसरे आपके भूषण, तीसरे आपके चिंतामणि और चौथे आपके देव और पांचवें आपके जो है लास्ट के बिहारी जी हैं। तो ये आपके यहाँ पे पांच कवियों के नाम लिख सकते हैं, पांच प्रमुख कवि जो रीत काल के हैं, ठीक है। चलिए छत्तीस नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है रीत काल के दो रीत ग्रंथकारों के नाम लिखिए। तो यहाँ पे आप लिखेंगे केशव तथा चिंतामणि रीतकाल की प्रमुख रीत ग्रंथकार हैं, ठीक है। ये आपके कौन हैं? प्रमुख ग्रंथकार हैं। पहले आपके केशव जी आ जाते हैं और दूसरे आपके चिंतामणि जी आ जाते हैं। सैंतीस नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है रीतकाल के प्रतिनिधि कवि का नाम लिखिए। तो यहाँ पे आप लिखेंगे बिहारी जी जो थे वो रीतकाल के प्रतिनिधि कवि थे, ठीक है। अगला प्रश्न जो है अड़तीस नंबर आपसे पूछ रहा है रीत मुक्त काव्यधारा, क्या रीत मुक्त काव्यधारा के दो कवियों के नाम बताइए। तो यहाँ पे आप लिखेंगे घनानंद और दूसरे आपके ठाकुर रीत मुक्त काव्यधारा के प्रमुख कवि हैं, ठीक है। चलिए उनतालीस नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है रीतकाल की दो रचनाओं का नामोल्लेख कीजिए। तो यहाँ पे आप लिखेंगे पहला आपका आ जाता है रामचंद्रिका, दूसरा आपका आ जाता है बिहार बिहारी सतसई, ठीक है।
रामचंद्रिका और बिहारी सतसई ये दो हैं रीतकाल की प्रमुख रचनाएँ रही हैं, ठीक है। चलिए चौवालीस नंबर प्रश्न आपसे पूछ रहा है कि रीतिकाल के प्रमुख कवियों के नाम बताइए, तो यहाँ पे आप लिखेंगे केशवदास, बिहारी लाल, ठीक है, देव, चिंतामणि, पद्माकर, घनानंद, बोधा, ठाकुर, सेनापति, भूषण, ठीक है, उसके बाद भिखारी दास, उसके बाद ग्वाल, और बहुत भी सारे हैं, लेकिन इतने आप यहाँ पे लिख देंगे, ये सारे रीत काल के प्रमुख कवि रहे हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन इकतालीस नंबर आपसे पूछ रहा है, रीतकालीन, क्या मेरे प्यारे दोस्त, रीतकालीन काव्य की चार विशेषताएँ बतानी है, तो आप यहाँ पे लिखेंगे, यहाँ पे श्रृंगार की प्रधानता रही है, अलंकारिता रही है, ठीक है, अलंकार का ज़्यादा प्रयोग किया गया है। तीसरा बताया गया है मुक्तक शैली थी, इनकी शैली कैसी थी, मुक्तक थी। और चौथा बताया गया है नारी का प्रेयसी, क्या मेरे प्यारे दोस्त, प्रेयसी रूप का में चित्रण है, ठीक है, तो यहाँ पे आप लिख पाएंगे। चलिए बयालीस नंबर क्वेश्चन आपसे यहाँ पे पूछ रहा है केशव, भूषण तथा बिहारी की कृतियों का नाम उल्लेख कीजिए, तो यहाँ पे आप लिखेंगे केशव ने जो है कवि प्रिया तथा रामचंद्रिका लिखा है, भूषण जी ने छत्रसाल दशक, ठीक है, तथा जो शिवराज भूषण लिखा है, और बिहारी जी ने जो है बिहारी सतसई लिखा है, ठीक है, तो यहाँ पे आप ये लिख देंगे। तैंतालीस नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है रीत काल के नामकरण पर प्रकाश डालिए, तो आप यहाँ पे लिखेंगे कि इस युग के कवियों की प्रवृत्ति रीति संबंधित कवियों को लिखने में होने के कारण इस युग को रीत काल के नाम से संबोधित किया जाता है, ठीक है, तो ये आप तैंतालीस नंबर का जवाब दे पाएंगे। चौवालीस नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि रीतबद्ध तथा रीत मुक्त काव्य में अंतर स्पष्ट कीजिए, तो आप यहाँ पे लिखेंगे रीतबद्ध काव्य में श्रेणी में सॉरी रीत काव्य की श्रेणी में वह रचनाएं अवलोकनीय हैं जिसमें काव्य तत्व के लक्षण तथा लक्षण एवं उदाहरण विद्यमान हैं। आगे आप लिखेंगे रीत मुक्त काव्य में के अंतर्गत वह रचनाएं अवलोकनीय हैं जो साहित्यिक रूढ़ियों तथा मान्यताओं से मुक्त स्वतंत्र रचनाएं हैं, ठीक है। पैंतालीस नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि राम भक्ति शाखा के प्रमुख कवि का क्या नाम है, तो आप यहाँ पे लिखेंगे राम भक्ति शाखा के प्रमुख कवि का नाम गोस्वामी तुलसीदास जी है, ठीक है। चलिए छियालीस नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कृष्ण काव्य शाखा का प्रवर्तक किसे माना जाता है, तो आप यहाँ पे सीधी सी बात लिख देंगे स्वामी वल्लभाचार्य जी को माना जाता है, ठीक है। सैंतालीस नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि भक्तिकालीन काव्य की रचना किन भाषाओं में हुई है, तो आप यहाँ पे लिखेंगे भक्तिकालीन काव्य की रचना सधुक्कड़ी, क्या मेरे प्यारे दोस्त, सधुक्कड़ी जिसे हम पंचमेल खिचड़ी के नाम से भी जानते हैं, ब्रज एवं अवधी भाषाओं में हुई है, ठीक है। चलिए अड़तालीस नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है राम भक्ति शाखा के दो प्रमुख कवियों के नाम बताइए, तो यहाँ पे पहले आपके गोस्वामी तुलसीदास और दूसरे आपके भूपति जी आ जाते हैं। उनचास नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि कृष्ण भक्ति शाखा के कवि में किस भाषा एवं छंद का प्रयोग है, तो यहाँ पे आप लिखेंगे कृष्ण भक्ति शाखा में ब्रज भाषा एवं गे पदों का प्रयोग है, ठीक है। इस प्रकार से आप यहाँ पे लिख पाएंगे। पचास नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है, निर्गुण धारा एवं सगुण धारा की दो समानताओं का उल्लेख कीजिए। तो यहाँ पे पहली समानता ये रही है कि दोनों की भगवान के प्रति अन्वय, क्या अन्वय, सॉरी अन्वय भक्ति है, ठीक है। दूसरा आप लिखेंगे कि ढोंगों तथा आडंबरों का दोनों शाखाओं के कवियों ने प्रबल विरोध किया है। ये दो समानताएं दोनों के बीच में रही हैं। इक्यावन नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि कृष्ण भक्ति शाखा की, सॉरी कृष्ण भक्ति शाखा का प्रतिपाद विषय क्या है, तो आप यहाँ पे लिखेंगे कृष्ण भक्ति शाखा का प्रतिपाद विषय कृष्ण की अन्य भक्ति, ठीक है। उसके बाद आप लिखेंगे उनके बाल्यकाल, उसके बाद गोपी विरह एवं रासलीला का वर्णन किया गया है। बावन नंबर क्वेश्चन आपसे यहाँ पे पूछ रहा है मेरे प्यारे दोस्त की प्रेम मार्गी शाखा के नामकरण के आधार क्या हैं, आपको यहाँ पे लिखने होंगे कि प्रेम मार्गी शाखा के कवियों में प्रेम गाथाओं के माध्यम से प्रेम तत्व का निरूपण किया है, फलतः इसे प्रेम मार्गी शाखा के नाम से जाना जाता है, ठीक है। चलिए तिरपन नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि रीतबद्ध धारा के कुछ प्रमुख कवियों के नाम बताइए। तो आप यहाँ पे लिखेंगे रीतबद्ध कवियों के जो रीतबद्ध धारा के जो प्रमुख कवि हैं, पहले आपके केशवदास, दूसरे चिंतामणि, तीसरे आपके सुरत मिश्र, चौथे आपके श्रीपति भिखारी राम और चौथे आपके जो है यहाँ पे सोमनाथ जी आ जाते हैं। चौवन नंबर क्वेश्चन आपसे यहाँ पे पूछ रहा है रीत मुक्त धारा के सर्व प्रमुख कवि का नाम बताइए। तो यहाँ पे आप लिखेंगे कौन है, घनानंद जी हैं, ठीक है। पचपन नंबर क्वेश्चन आपसे यहाँ पे पूछ रहा है कि रीतिकालीन प्रवृत्तियों में से किन्हीं दो का उल्लेख कीजिए। तो यहाँ पे आप लिखेंगे लौकिक श्रृंगार का निरूपण हुआ है और दूसरा आप लिखेंगे प्रेम साधना, ठीक है। छप्पन नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि रीतिकाल में कौन सी भाषा साहित्यिक रूप से प्रयुक्त हुई है, तो आप यहाँ पे लिखेंगे इसमें जो है ब्रज भाषा साहित्यिक रूप से प्रयुक्त हुई है, किसमें, रीतिकाल में, ठीक है। चलिए सत्तावन नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है आधुनिक कवि का, आधुनिक कविता की तीन विशेषताओं का उल्लेख कीजिए। तो पहला यहाँ पे खड़ी बोली में काव्य रचना की गई है, दूसरा आप लिखेंगे प्रतीकात्मक का आपको ढेर ढेर सारा वहाँ पे उदाहरण देखने को मिलेगा, और तीसरा आपको जो है राष्ट्र प्रेम के बारे में ज़्यादातर दिखाई पड़ेगा। अट्ठावन नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है आधुनिक काल के प्रथम युग का क्या नाम है, तो आप यहाँ पे लिखेंगे आधुनिक काल के प्रथम युग का नाम भारतेंदु युग है, ठीक है। चलिए उनसठ नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है भारतेंदु युग के प्रमुख दो कवियों के नाम लिखिए। तो पहले आपके यहाँ पे आ जाते हैं भारतेंदु हरीशचंद्र और दूसरे आपके आ जाते हैं प्रताप नारायण मिश्र जी, ठीक है। ये आप यहाँ पे दो नाम बता देंगे। साठ नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है भारतेंदु युग की कविता की विशेषताएं क्या हैं, तो आप यहाँ पे लिखेंगे जो भारतेंदु युग की जो कविताएं हुई हैं मेरे प्यारे दोस्त वो भावात्मक कविता लिखी गई है, ठीक है। इसमें जो है कविता में राष्ट्रीयता और उसके बाद समन्वय एवं समर्पण आदि का संदेश निहित है। इकसठ नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है द्विवेदी युग के दो कवियों का नाम लिखिए, तो यहाँ पे आप लिखेंगे अयोध्या सिंह उपाध्याय हरियोध जी, ठीक है। दूसरे आपके आ जाएंगे मैथिली शरण गुप्त, दो द्विवेदी युग के कवि रहे हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है द्विवेदी युग कि दो महाकाव्यों के नाम लिखिए, तो पहले आपका साकेत आ जाएगा और दूसरा आपका आ जाएगा प्रिय प्रवास। ये दो जो हैं महाकाव्य रहे हैं कहाँ के, द्विवेदी युग के, ठीक है। तिरसठ नंबर मतलब सिक्सटी थ्री नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है, द्विवेदी युग का प्रतिनिधित्व किस कवि ने किया है? तो मैथिली शरण गुप्त ने द्विवेदी युग का प्रतिनिधित्व किया है, ये आपको यहाँ पे ध्यान में रखना है। चौंसठ नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है, द्विवेदी युग की प्रमुख कविताओं का नाम लिखिए, तो यहाँ पे आप लिखेंगे मैथिली शरण गुप्त, अयोध्या सिंह हरियोध, ठीक है, उसके बाद राम नरेश त्रिपाठी और आखिरी आपके आ जाएँगे श्रीधर पाठक और एक और आपके आ जाएँगे मुकुटधर पांडे। ये प्रमुख कवि रहे हैं कहाँ के, द्विवेदी युग के, ठीक है, ये आपको यहाँ पे ध्यान में रखना है। पैंसठ नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है, द्विवेदी युग के काव्य की विशेषताएँ लिखिए, तो पहली विशेषता ये रही है कि ये जो है वर्णन प्राधान्य रहा है, ठीक है, जिसमें अतीत गौरव का बखान किया गया है। दूसरा आप यहाँ पे आदर्शवादिता देखने को पाएंगे और तीसरा आप यहाँ पे देश प्रेम जो है अच्छे से देखने को आपको यहाँ पे मिल जाएगा। चलिए छाछठ नंबर क्वेश्चन आपसे यहीं पे पूछ रहा है मेरे प्यारे दोस्त, क्या पूछ रहा है कि आधुनिक हिंदी कविता को कितने भागों में विभक्त किया गया किया गया है? तो आप यहाँ पे लिखेंगे कि इस युग के हिंदी काव्य को निम्नवत पांच भागों में विभक्त किया गया है। पहला आपका आ जाता है भारतेंदु युग, दूसरा आपका द्विवेदी युग, तीसरा आपका छायावादी युग और चौथा आपका प्रगतिवादी युग और पांचवा आपका प्रगतिवादी तथा नई कविता, ये आपका यहाँ पे आ जाता है। सड़सठ नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि छायावादी कविता की किन्हीं तीन विशेषताओं का उल्लेख कीजिए, तो यहाँ पे आप लिखेंगे छायावादी काव्य की तीन विशेषताएं निम्नवत अवलोकनीय हैं। पहली विशेषता बताया गया है प्रेम और सौंदर्य का निरूपण हुआ है। दूसरा आपका बताया गया है वेदना एवं निराशा की भावना आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। और चौथा बताया गया है कि नारी के गरिमामय, गरिमा मय रूप का चित्रण यहाँ पे किया गया है। अड़सठ नंबर, सिक्सटी एट नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि अलंकारों के अत्यधिक प्रयोग से रीतकालीन काव्य में कौन सा दोष आ गया है? तो आप यहाँ पे लिखेंगे कि इसके अत्यधिक प्रयोग से काव्य दुरूह, ठीक है, जिसे अस्वाभाविक एवं अतिशयोक्ति पूर्ण हो गया है, ठीक है, ये आपको यहाँ पे लिखना रहेगा। उनसठ, उनहत्तर नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है संत कवियों, क्या मेरे प्यारे दोस्त, संत कवियों की कविता का प्रतिपाद्य विषय क्या है? तो आप यहाँ पे लिखेंगे संत कवियों की कविता का प्रतिपाद्य विषय आडंबरों, हिंसा, जाति प्रथा तथा मूर्ति पूजा का प्रबल विरोध एवं निंदा करना है। सत्तर नंबर क्वेश्चन आप यहाँ पे लिखेंगे प्रेम मार्गी कवियों में किस भाषा तथा छंद को अपनाया है? तो आप यहाँ पे लिखेंगे प्रेम मार्गी कवियों में अवधी भाषा एवं दोहा एवं चौपाई छंदों को अपनाया है। इकहत्तर नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है भक्ति काल की प्रमुख धाराएं कौन कौन सी है, तो आप यहाँ पे लिखेंगे निर्गुण धारा तथा सरगुण सगुण धारा, ये दो धाराएँ जो हैं भक्ति काल की प्रमुख धाराएँ हैं। बहत्तर नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है निर्गुण धारा के भेद बताइए, तो आप यहाँ पे लिखेंगे ज्ञानश्रयी धारा और दूसरा प्रेम मार्गी, ये दो भेद रहे हैं किसके, निर्गुण के। सगुण धारा के भेद आपसे पूछ सकता है, तो पहला आप जगह जाता है भक्ति राम भक्ति शाखा और दूसरा आपका जाता है कृष्ण भक्ति शाखा, ये दो भेद जो है आपके सगुण धारा के भेद रहे हैं, ठीक है। चौहत्तर नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि भक्ति काल के चार प्रमुख आचार्यों के नाम लिखिए, तो पहले आपके आप पहले ही आ जाते हैं रामानुजाचार्य, दूसरे आपके आ जाते हैं माधवाचार्य, तीसरे आपके आ जाते हैं विष्णु स्वामी और चौथे आपके आ जाते हैं निम्बकाचार्य जी आ जाते हैं, ठीक है। तो ये आपको यहाँ पे चारों के नाम लिख देने रहेंगे। पचहत्तर नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि नामदेव कबीर, क्या मेरे प्यारे दोस्त, नामदेव, कबीर, रैदास, नानक देव, दादू दयाल, ठीक है, दादू दयाल, सुंदरदास, मलूक दास, अन्य कवि इस परंपरा के केशव दास, ठीक है, उसके बाद ग्यारी ग्यारी साहब, ठीक है, उसके बाद पलटू साहब, उसके बाद भीखा साहब, फिर देवकी नंदन साहब, फिर सह जोबाई, ठीक है, उसके बाद दयाबाई, उसके बाद दूलन दास, ठीक है, उसके बाद आपकी धरणी दास, फिर उसके बाद मुलाल साहब, फिर उसके बाद आप यहाँ पे लिखेंगे प्राण प्राणनाथ आदि संत कवि भी हुए हैं, ठीक है, यहाँ पे आप लिखेंगे। संत कवियों के नाम पूछे थे तो यहाँ पे आप बता पाएंगे। साथ संत के साथ साथ जो कवि भी रहे हैं उनके बारे में यहाँ पे पूछा गया है। छिहत्तर नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है पृथ्वीराज रासो का लेखक का नाम बताइए, पृथ्वीराज रासो किसने लिखा था, तो सीधी सी बात सभी को पता है, चंद्रबरदाई ने लिखा था, ठीक है। सतहत्तर नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है निर्गुण भक्ति कवियों में से प्रमुख छह कवियों के नाम लिखिए, तो यहाँ पे पहले आपके आ जाते हैं कबीरदास, ये सारे निर्गुण कवि भक्ति कवि थे, ठीक है। कौन कौन से, पहले आपके कबीरदास, दूसरे नानक देव, तीसरे आपके सिंगा, चौथे आपके दादू दयाल, पांचवें आपके मलूक दास, उसके बाद सुंदर सुंदर दास जी, ये आपके छह कवि यहाँ पे बताए गए हैं। अठहत्तर नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है जायसी द्वारा रचित छह रचनाओं का नामोल्लेख कीजिए, तो यहाँ पे आप लिखेंगे पहली रचना उनकी पद्मावती, दूसरा चित्ररेखा, तीसरी आपकी मसलानामा, ठीक है, चौथी आपकी अखरावट, पांचवी आपकी आखिरी कलाम, ठीक है, और छठी आपकी कन्हावत। ये छह जो है रचनाएं किसके द्वारा लिखी गई हैं, जायसी द्वारा लिखी गई हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है राम काव्य के कुछ प्रमुख रचनाकारों के नाम बताइए, तो आप यहाँ पे लिखेंगे ये पहले कौन से हैं, तुलसीदास, दूसरे आपके विष्णुदास, चौ तीसरे आपके स्वामी रामानंद और चौथे आपके अग्रदास और पांचवें आपके ईश्वरदास जी हैं, ठीक है। चलिए अस्सी नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कृष्ण काव्य के कुछ प्रमुख रचनाकारों के नाम बताइए, तो यहाँ पे आप लिखेंगे पहले कौन से आपके आते हैं, कुंभन दास, दूसरे सूरदास, तीसरे आपके परमानंद दास, चौथे आपके कृष्णादास, ठीक है, पांचवें आपके गोस्वामी दास गोस्वामी दास, तीसरे आपके जो हैं नंददास और चौथे आपके, आखिरी आपके जो हैं, चौथे पांचवें जो कोई भी हो, चतुर्भुज दास जी थे, ठीक है। इक्यासी नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है रीति का अर्थ आपको यहाँ पे बताना है। तो यहाँ पे आप लिखेंगे कि रीति का अर्थ प्रणाली, पद्धति या शैली होता है, ठीक है। शैली, प्रणाली या पद्धति, तीन अर्थ यहाँ पे लिए जाते हैं। संस्कृति में रीति का अर्थ जो है विशिष्ट पद रचना है, ठीक है। क्या है? विशिष्ट पद रचना है, परंतु हिंदी में उक्त काल के संदर्भ में इसका प्रयोग शास्त्रीय ग्रंथों के अनुकरण पर काव्य रचना करने के लिए अर्थ में प्रयुक्त हुआ है। इस प्रकार रीत काव्य वह है जो लक्षण के आधार पर या उसे ध्यान में रखकर लिखा गया हो, ठीक है, लिखा गया हो। इस प्रकार की रचनाओं की अधिकता, क्या मेरे प्यारे दोस्त, अधिकता या प्रभाव के कारण इस काल को रीति काल कहा जाता है। एक होता है रीति मुक्त, एक होता है रीतिबद्ध। तो जो प्रणालियों, पद्धतियों, शैलों, शैलियों से भरपूर हो उसे हम रीतिबद्ध कह देते हैं, और जो इनसे मुक्त हो उनको हम रीत मुक्त काल काव्य कह देते हैं, ठीक है। चलिए, पूछ रहा है रीत काव्य की प्रमुख काव्य धाराएँ कौन कौन सी हैं, तो आप यहाँ पे लिखेंगे रीतिबद्ध और दूसरा रीति मुक्त, ये दो धाराएँ हैं, ठीक है। तिरासी नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है सूफी शब्द की व्युत्पत्ति बताइए, तो यहाँ पे आप लिखेंगे सूफी शब्द की, सूफी शब्द की व्युत्पत्ति सफा, जिसे हम पवित्रता के नाम से भी जानते हैं, ठीक है, और जिसका अर्थ पवित्रता होता है, और सूफ जिसे हम ऊन के, जिस, जिसको हम ऊन कहते हैं हिंदी में अगर देखें, और उसके बाद सुफाह जिसे हम चबूतरा कहते हैं आदि से बताई गई है, ठीक है। कहा जाता है कि सूफ शब्द का अर्थ ऊन है, क्या है? ऊन है। पहले सूफी मोटे ऊनी वस्त्रों का चोग चोगा पहनते थे, ठीक है, इसलिए उनको सूफी कहा गया। आगे यहाँ पे चौरासी नंबर क्वेश्चन आपसे पूछा जा, जा, जाता है कि सूफी मत का आरंभ कब हुआ, तो यहाँ पे आप लिखेंगे सूफी मत का इतिहास मोहम्मद साहब ने मक्का से मदीना प्रस्थान करने के समय से आरंभ होता है, ठीक है। जब उन्होंने मक्का से मदीना के लिए निकले थे, कौन? मोहम्मद साहब, तो उस समय से जो है आपका सूफी मत स्टार्ट हुआ था। पचासी नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है सूफी मत पर किन चिंतनों का प्रभाव पड़ा है, तो यहाँ पे आप लिखेंगे ईसाई मत, ठीक है। उसके बाद नौ अफलातूनीवादी, अफलातूनीवाद, ठीक है, और आप यहाँ पे लिखेंगे भारतीय वेदांत। ये तीन चिंतनों का प्रभाव जो है आपको सूफी मत पर देखने को मिलेगा। छियासी नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि प्रेम की पीर, क्या मेरे प्यारे दोस्त, प्रेम की पीर के फकीर कौन थे, तो आप यहाँ पे लिखेंगे प्रेम के पीर के फकीर जो है सूफी थे। कौन थे? सूफी थे, आपको यहाँ पे लिखना रहेगा। सतासी नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कृष्ण के अवतारी पक्ष का उल्लेख किन पुराणों में मिलता है, तो आप यहाँ पे लिखेंगे कृष्ण के अवतारी पक्ष का उल्लेख महाभारत, ठीक है, उसके बाद पद्य, फिर उसके बाद वामन, वायु, कूर्म, ब्रह्म, वैवर्त, उसके बाद हरि, हरिवंश, ठीक है, उसके बाद शिव और विष्णु पुराणों में इतने जगहों पे जो है मिलता है कि कृष्ण भगवान जो थे वो कौन थे, अवतारी थे विष्णु भगवान के, ठीक है, मतलब विष्णु भगवान ने वहाँ पे अवतार लिया था। चलिए अट्ठासी नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है, मधुर भाव की भक्ति की ओर आकृष्ट होने वाले एक प्रमुख मुस्लिम कवि का नाम बताइए। तो मधुर भाव की ओर आकृष्ट होने वाले प्रमुख कवि जो है मुस्लिम कवि कौन थे आपके, रसखान जी थे। नवासी एट्टी नाइन नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है, क्या पूछ रहा है मेरे प्यारे दोस्त, पूछ रहा है, हाँ क्या पूछ रहा है मेरे प्यारे दोस्त कि भाग, भागवादिये भगावदिये, ठीक है, जो कुछ भी लिखा हो, भक्तों के कितने और कौन-कौन से प्रकार हैं। तो यहाँ पे आप लिखेंगे इनके दो प्रकार हैं, पहला प्रकार राम भक्ति और दूसरा आपका कृष्ण भक्ति, ये दो प्रकार बताए गए हैं। नंबर नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है, स्वच्छंदवाद कब प्रारंभ हुआ, तो आप लिखेंगे स्वच्छंदवाद 19वीं शताब्दी से आरंभ के आरंभ से आरंभ हुआ था, ठीक है। इक्यानबे को नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है, क्या पूछ रहा है मेरे प्यारे दोस्त कि किस कृति के प्रकाशन में अंग्रेजी साहित्य में स्वच्छंदतावादी आंदोलन ने जोर पकड़ा, तो यहाँ पे आप लिखेंगे सन सत्रह सौ नवासी में लिरिकल, कौन लिरिकल बैलेडस, बैलेडस के प्रकाशन में स्वच्छंदतावादी आंदोलन ने जोर पकड़ा। बानबे क्वेश्चन पूछ रहा है कि फ्रायड के अनुसार चेतना के कौन-कौन से स्तर हैं, तो यहाँ पे आप लिखेंगे उन्होंने तीन स्तर के बारे में बताया है। पहला स्तर कौन सा है, ईगो, दूसरा सुपर ईगो और तीसरा हम इड के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। तो ये तीन प्रकार बताए हैं। तिरानबे नंबर क्वेश्चन पूछ रहा है फ्रायड के अनुसार काल की प्रेरणा कहाँ से प्राप्त होती है, तो आप यहाँ पे लिखेंगे काल की प्रेरणा जो है आपको यहाँ पे ईगो से प्राप्त होती है। चौरानबे नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है मार्क्सवादी सिद्धांत के में किस प्रणाली की भूमिका महत्वपूर्ण होती है, तो यहाँ पे आप लिखेंगे मार्क्सवादी प्रणाली में समाजवादी दृष्टि की प्रणाली की भूमिका महत्वपूर्ण होती है। पंचानबे नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है मार्क्सवादी मार्क्स द्वारा प्रतिपादित ऐतिहासिक विकास का सिद्धांत किस नाम से प्रख्यात है, तो आप यहाँ पे लिखेंगे ये जो है आपका द्वंद्वात्मक भौतिकवाद के नाम से प्रख्यात है, ठीक है। छियानबे नंबर क्वेश्चन पूछ रहा है यथार्थवाद के कितने रूप पाश्चात्य साहित्य में मिलते हैं, तो आप यहाँ पे लिखेंगे यथार्थवाद के तीन प्रमुख रूप पाश्चात्य साहित्य में मिलते हैं, ठीक है। चलिए यहाँ पे सत्तानबे नंबर क्वेश्चन पूछ रहा है पश्चिम में यथार्थवाद की प्रमुख उन्नायकों का नाम बताइए, तो यहाँ पे आप लिखेंगे पश्चिम में यथार्थवाद की प्रमुख उन्नायक मार्क्स और जोला हैं। कौन-कौन से हैं, मार्क्स और जोला हैं। अट्ठानबे नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है मेरे प्यारे दोस्त कि अस्तित्ववाद, क्या अस्तित्ववाद विचारधारा के प्रारंभिक सूत्र किन विद्वानों ने प्रस्तुत किए, तो आप यहाँ पे लिखेंगे जो है किसने, दोस्तवास्की, ठीक है, उसके बाद कीकेन, कीकेन किकेन गार्द किकेन गार्द फिर उसके बाद आप यहाँ पे लिखेंगे बीच से, फिर उसके बाद आप यहाँ पे लिखेंगे यास्पर्स, फिर उसके बाद मार्टिन हेडे हेडेगर, फिर उसके बाद आप यहाँ पे लिखेंगे सार्स ने प्रस्तुत किए थे, ठीक है। निन्यानबे नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है, भारतेंदु हरीशचंद्र द्वारा लिखे गए नाटक में से छह प्रमुख नाटकों के नाम बताइए। तो यहाँ पे आप छहों के नाम लिख देंगे। क्या क्या लिखेंगे मेरे पास दोस्त? तो यहाँ पे आप लिखेंगे वैदिकी हिस्सा हिंसा न भवती, ठीक है। फिर सत्य हरीशचंद्र, तीसरा आपका आ जाता है श्री चंद्र श्री चंदावली नाटिका थी, ठीक है। उसके यहाँ पे आप और भी लिख देंगे, क्या लिख देंगे, विश्वस्य विस्मौधमा, जो कुछ भी लिखा हो, ठीक है। उसके बाद आप लिखेंगे भारत दुर्दशा, पांचवा आप लिखेंगे नील देवी, ठीक है, जिसे गीत रूपक, ठीक है। छठा नंबर आप लिखेंगे अंधेर नगरी प्रसिद्ध है, ठीक है। ये आप यहाँ पे इतने छः के नाम लिख देंगे। सौ नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है द्विवेदी युग, द्विवेदी युगीन प्रमुख निबंधकार कौन से, कौन कौन से हैं? तो आप यहाँ पे लिखेंगे द्विवेदी युगीन निबंधकार पहले आपके महावीर प्रसाद द्विवेदी, दूसरे आपके बाल मुकुंद गुप्त, ठीक है, माधव प्रसाद मिश्र, उसके बाद आपके चंद्रधर शर्मा गुलेरी जिसे जिसके नाम से जानते हैं, उसके बाद रामचंद्र शुक्ल, उसके बाद गणेश शंकर विद्यार्थी आदि लोग हैं। 101 नंबर प्रश्न आपसे पूछ रहा है छायावाद के चार प्रमुख कवियों के नाम लिखिए। तो यहाँ पे आप कौन कौन से लिखेंगे? पहले आपके जयशंकर प्रसाद, दूसरे सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, तीसरे आपके सुमित्रानंदन पंत और चौथे आपके महादेवी वर्मा जी हैं, ठीक है। दो सौ, एक सौ दो नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है, क्या पूछ रहा है मेरे दोस्त की छायावाद की मुख्य रचनाएं, मुख्य रचना धाराएँ कौन कौन सी थी? तो आप यहाँ पे लिखेंगे छायावाद की प्रमुख या मुख्य रचना धाराएँ कौन कौन सी थी। तो यहाँ पे आप लिखेंगे छायावादी नवचेतना, ठीक है, सामाजिक यथार्थ चेतना, राष्ट्रीय संस्कृति धारा। उसके बाद आप यहाँ पे लिखेंगे आलोचना का नवो नवोन्मेष, ठीक है, ये आप यहाँ पे लिखेंगे। तीन नंबर, नंबर एक सौ तीन नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि छाया, क्या मेरे प्यारे दोस्त, छायावादोत्तर काल की, काल को किन किन भागों में बांटा जा सकता है? तो आप यहाँ पे लिखेंगे पहला जो है प्रगतिवादी युग, ठीक है, इसको 1936 से लेकर 1942 तक। उसके बाद प्रयोजनवादी युग या नई कविता का युग जिसे हम कहते हैं उन्नीस सौ उनतालीस से लेकर के उन्नीस सौ बासठ तक, ठीक है। उसके बाद नई कविता के पश्चात बिखराव का युग, ठीक है, ये आपका उन्नीस सौ बासठ से उन्नीस सौ पचहत्तर तक। फिर अद्यतन कविता युग, इसे 1975 से लेकर के आज तक चल रहा है, ठीक है। 104 नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है प्रगतिशील कवियों में से छह के नाम बताइए। तो यहाँ पे आप लिखेंगे पहले कौन से हैं, केशवदास, केदारनाथ अग्रवाल, दूसरे रामविशाल शर्मा, नागार्जुन, ठीक है। उसके बाद चौथे आपके आ जाते हैं रांगेय राघव, पांचवें आपके आ जाते हैं शिवमंगल सिंह सुमन जिसे हम कहते हैं, और छठे आपके आ जाते हैं त्रिलोचन। ये सारे हैं यहाँ पे, ठीक है। छः के पूछे थे, छः का नाम यहाँ पे बता देंगे। 105 नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है, मार्क्सवादी चिंतन से किस साहित्यिकवाद का उद्भव हुआ है? तो आप यहाँ पे लिखेंगे मार्क्सवादी चिंतन से प्रगतिवाद साहित्यिकवाद का उद्भव हुआ है, ठीक है। 106 नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है, नई कविता के छह प्रमुख कवियों के नाम बताइए। तो सच्चिदानंद, हीरानंद, वात्स्यायन अज्ञेय पहले आ जाते हैं, गजानन माधव मुक्तिबोध दूसरे आ जाते हैं, रामेश्वर रमशेर सॉरी शमशेर बहादुर सिंह, ठीक, ये आपके तीसरे आ जाते हैं, चौथे वीरेंद्र कुमार जैन, पांचवें आपके आ जाते हैं भवानी प्रसाद मिश्र, और छठे आपके आ जाते हैं धर्मवीर भारती जी। ये आपके जो है नई कविता के छह प्रमुख कवि हैं, ठीक है। सातवां नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है, समकालीन कविता धारा को आगे बढ़ाने का मुख्य श्रेय किस कवि को है? तो आप यहाँ पे लिखेंगे समकालीन काव्य धारा को आगे बढ़ाने का मुख्य श्रेय जो है धूमिल को जाता है। 108 नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है, नया नाटक किस उद्देश्य से लिखा गया? तो आप यहाँ पे लिखेंगे कथ्य परक। क्या मेरे प्यारे दोस्त, कथ्य परक में समसामयिक संवेद, संवेदनीयता, ठीक है, कि अभिव्यक्ति के उद्देश्य से नया नाटक लिखा गया था, ठीक है। नौ नंबर क्वेश्चन आपसे यहाँ पे पूछ रहा है, क्या पूछ रहा है, आधुनिकता बोध के उपन्यास में से किन स्थितियों को उजागर किया गया है? तो यहाँ पे आप लिखेंगे आधुनिकता बोध में उपन्यासों में यंत्रीकरण, यंत्रीकरण महायुद्धों और अस्तित्ववादों, अस्तित्ववादी चिंतन के फलस्वरूप उत्पन्न आधुनिक परिस्थितियों को उजागर किया गया है। 110 नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है, सातवें दशक में मोह भंग का दशक क्यों कहा गया है? तो आप यहाँ पे लिखेंगे सातवें दशक में मूल्यहीनता की राजनीति और सामाजिक परिस्थितियों कथाओं को में झोंकने, झोंकने लगी थी, ठीक है। अकेलेपन, अकेलेपन और आत्मनिर्वासन की इन प्रवृत्तियों में रचनात्मक दृष्टिकोण कम और निषेध परक ज़्यादा था, ठीक है। ये इस प्रकार से आप लिख पाएंगे। 111 नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है, फ्रांस में बीसवीं शताब्दी में अस्तित्ववाद की श्रेष्ठ कथाकार और विचारक कौन थे, उनकी प्रमुख कृतियों के नाम बताइए। तो आप यहाँ पे लिखेंगे फ्रांस में बीसवीं शताब्दी में अस्तित्ववाद के प्रमुख विचारक ज्यां पाल सार्त्र थे। कौन थे आपके? ज्यां पाल सार्त्र जी थे। उन्होंने बीइंग एंड नथिंग, नथिंगनेस, ठीक है, कौन? बीइंग एंड नथिंगनेस, और दूसरा आप लिखेंगे यहाँ पे एग्जिस्टेंशियलिज्म, ठीक है, आदि ग्रंथों में से अस्तित्ववाद विचार व्यक्त किए हैं, ठीक है। चलिए एक सौ बारह नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है, अस्तित्ववाद के उद्भव के प्रमुख कारण कौन से हैं? तो आप यहाँ पे लिखेंगे इसके प्रमुख कारण युद्ध में निराशा, ठीक है, वेदना, त्रास, कुंठा, उसके बाद क्षण भंगुरता आदि अस्तित्ववाद के उदय के प्रमुख कारण है, ठीक है। 113 नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है, प्रगतिवाद कब से प्रारंभ होता है? तो आप यहाँ पे लिखेंगे प्रगतिवाद सन 1936 से प्रारंभ होता है। 114 नंबर प्रश्न आपसे पूछ रहा है, निराला की चार प्रगतिवादी रचनाओं के नाम लिखिए। तो यहाँ पे पहले आप यहाँ पे लिखेंगे मेरे प्यारे दोस्त, कौन सी है आपकी? चतुरी चतुरी चमार, ठीक है। दूसरा आपका आ जाता है बिल्लेसुर, कौन आ जाते हैं? बिल्लोस बिल्लोसिर बकीराह बकरीह, ठीक है। उसके बाद आपकी आ जाती है चोटी की पकड़ और उसके बाद कुकुरमुत्ता। ये जो है चार निराला जी की रचनाएं रही हैं, ठीक है। चलिए 115 नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है, नौ प्रसिद्ध ग्रंथों के नाम लिखिए। तो यहाँ पे आप लिखेंगे कि जिस प्रकार चौरासी सिद्ध प्रसिद्ध हैं, ठीक है, उसी प्रकार नौ नाथ प्रसिद्ध हैं। कितने हैं? नौ नाथ प्रसिद्ध हैं। इनमें से जिनमें आदिनाथ, ठीक है, उसके बाद मतेंद्रनाथ, गोरखनाथ, उसके बाद गहिन गाहिनीनाथ, ठीक है, उसके बाद ज्वालेंद्रनाथ, उसके बाद चरपटनाथ, ठीक है, उसके बाद यहाँ पे चौरंगीनाथ, फिर उसके बाद भात भात्र हरिनाथ, उसके बाद गोपी चंदनाथ, ये आदि सारे यहाँ पे आ जाते हैं। 116 नंबर आपसे पूछ रहा है क्वेश्चन, नाथ जा नाथ या जोगी किस नाम से जाने जाते हैं? तो यहाँ पे आप लिखेंगे मेरे प्यारे दोस्त, नाथ या जोगी जो है मेरे प्यारे दोस्त कनफट जोगी के नाम से जाने जाते हैं। सत्रह नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि प्राचीन जैन साहित्यकारों के नाम लिखिए। तो यहाँ पे आप लिखेंगे कौन? देवसेन, उसके बाद शालिभद्र सूरी, ठीक है, उसके बाद आसुग, फिर उसके बाद जिन जिन छाप सूरी, फिर उसके बाद विजय सेन सूरी, उसके बाद सुमित गीण, ठीक है, ये आपके यहाँ पे आ जाते हैं। 118 नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है डिंगल के कितने रासो ग्रंथ हैं? तो यहाँ पे आप लिखेंगे डिंगल के 12 रासो ग्रंथ हैं, ठीक है। और 19 नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है रासो प्रमाणिक ग्रंथ है या जाली? तो यहाँ पे आप लिखेंगे रासो जो है प्रमाणिक ग्रंथ है। 120 नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि किस काल को स्वर्ण युग कहा जाता है? तो आप यहाँ पे लिखेंगे भक्ति काल को ही स्वर्ण युग के नाम से जाना जाता है। I hope ये सारी चीज़ें आपको क्लियर हुई होंगी। अगर क्लियर हुई तो फटाफट वीडियो को लाइक करो, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो। अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल वाले आइकन को जरूर प्रेस कर दो, जिससे आपको सारी नोटिफिकेशन मिलती रहें और आप उनसे लगातार लाभान्वित होते रहें। तो चलिए अगले वीडियो में मिलते हैं नए जोश नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।